Hey dear friend, this is Ali and you're watching Online Future YouTube channel. So dear friend, कैसे हैं आप सब लोग? आज की जो वीडियो है ये रिक्वेस्ट बेस पर है। स्पेशली एक फॉलोअर है मेरे उन, उनके लिए ये मैं कर रहा हूँ ठीक है। आ, मेरे पास ऑलरेडी अकाउंट नहीं था ऑलरेडी आपके सामने ये quest हो जानी थी बट अनफॉर्चुनेटली मेरे पास ऐसा कोई अकाउंट नहीं था जिसकी मदद से ये मैं quest कंप्लीट कर लेता। जी हाँ तो मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ ड्रैगन स्लेयर quest की वन की। वन quest जो कि फ्री टू प्ले में भी आती है और उसको मेंबरशिप वाला प्लेयर भी कर सकता है। जी डियर फ्रेंड हम यहाँ पे quest कंप्लीट करने जा रहे हैं Dragon Slayer 1। तो इसकी क्या क्या रिक्वायरमेंट है, क्या क्या इसकी ज़रूरत है इसके अंदर चीज़ों की, तो उस पर हम नज़र डाल लेते हैं। लेकिन पहले हम quest को ओपन करके देखते हैं। तो डियर फ्रेंड इस quest की सिर्फ एक रिक्वायरमेंट है, यहाँ पे उन्होंने बताई है, वो है 32 आपके quest पॉइंट लाजमी होने चाहिए। और ये quest जो है Guildmaster से स्टार्ट होगी, जो कि चैम्पियन गिल्ड के अंदर रहता है। और चैम्पियन गिल्ड कहाँ पे है? बिल्कुल डियर फ्रेंड आपने इसको देखा हुआ होगा, ये विरॉक है, बिल्कुल इसके साउथ पोजीशन में चैम्पियन गिल्ड है। आप देख सकते हो ड्रैगन स्लेयर quest जो है यहाँ पे स्टार्टेड नहीं है। और ये है ग्रैंड एक्सचेंज, और यहाँ से आपको मिलेगी जी चैम्पियन गिल्ड। ठीक हो गया। तो डियर फ्रेंड ये रहा आपके सामने पेज। और quest की बात की जाए तो यहाँ पे कोई quest रिक्वायरमेंट नहीं है। हाँ अलबत्ता 32 quest पॉइंट आपके लाजमी होने चाहिए, ठीक है। स्किल्स की बात की जाए 33 मैजिक आपके लिए सही है, क्योंकि अगर आप 10,000 जीपी से बचना चाहते हैं, क्योंकि हमने एक मैप पीस लेना है, अगर आप वो किल करके उसको टेलीकिनेटिक ग्रैप्स की मदद से, मतलब इसकी मदद से अगर आप पिक कर सकते हो तो 33 मैजिक ओके है। अदरवाइज़ आपको किल करके भी लेना पड़ेगा उसको, या उससे टॉक करके भी लेना पड़ेगा वो मैप का पीस। वो जब quest के अंदर चलेंगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। और डियर फ्रेंड इसके साथ ability to defeat 83 level का जो ड्रैगन है उसके लिए हमें एबिलिटी हमारे पास होनी चाहिए उसको किल करने के लिए, अदरवाइज़ हम ये quest नहीं कर सकते। इतनी एबिलिटी होनी चाहिए, इट मीन के 50 प्लस आपका कंवर्ट होना चाहिए, या यहाँ पे तो 75 है तो ये best है, ठीक हो गया। आइटम नीडेड की बात कीजिए डियर फ्रेंड, यहाँ पे आपके पास हैमर होना चाहिए एक अदद, और तीन आपके पास रेगुलर प्लैंक्स होने चाहिए, 19 या 100 आपके पास स्टील नेल्स होने चाहिए, एक अनफायर्ड बॉल आपके पास होना चाहिए, एक आपके पास होना चाहिए जी विजिटर माइंड बॉम्ब होना चाहिए, ठीक है। इसको आपने ड्रिंक नहीं करना, इसको जब भी यूज़ करना राइट क्लिक करके इसको यूज़ करना। उसके बाद एक आपके पास लूप स्टार पोर्ट होना चाहिए, सिल्क होना चाहिए डियर फ्रेंड, साथ में आपके पास एंटी ड्रैगन शील्ड होनी चाहिए। और डियर फ्रेंड इसके बाद आपके पास एयर रून्स और ला रून्स टेलीकिनेटिक ग्रैप्स जैसे कि मैंने बताया इसके लिए होने चाहिए, ठीक है। और एक आपके पास वेपन होना चाहिए, आप उसको मेली के साथ अटैक करो तो best रहेगा, अदरवाइज़ वहाँ पे सेफ स्पॉट भी है, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। और रिकमेंडेड आइटम में डियर फ्रेंड आपके पास स्टेमिना पोशन होना चाहिए, उसके बाद फूड होना चाहिए, वेपन होना चाहिए जो कि मेरे पास ऑलरेडी है, ये वेपन मैं इक्विप कर लेता हूँ, ठीक।
आ, लेकिन वो कह रहे हैं need to complete the monkey madness. Sorry dear friend, मुझे नहीं पता था कि इन्होंने मोंकी मैडनेस quest नहीं की हुई, तो कोई बात नहीं, हम एक रिप्लेस कर लेंगे किसी भी बैंक में जाके, ठीक है। उसके पास हमारे पास आर्मर होना चाहिए, तो मैं आर्मर को यहाँ पे इक्विप कर लेता हूँ और साथ में स्टफ ऑफ फायर को ले लेता हूँ, मैजिक का यूज़ कर लेंगे हम, ठीक है। इधर आके मैं सेटअप भी कर लेता हूँ इसका, ठीक हो गया। तो <clears throat> वेपन होना चाहिए, फूड मैं बैंक के अंदर जाके ले लूँगा। उसके बाद डियर फ्रेंड टेलीपोर्टेशन मेथड की बात की जाए, यहाँ पे एमुलेट ऑफ ग्लोरी आपके पास होना चाहिए, ठीक है। फैलाडोर जाने के लिए मैं यहाँ पे यही यूज़ करूँगा, स्पेल बुक मैंने रूम्स वगैरह रखे हुए हैं। उसके बाद विरॉक भी यहीं से मैं जाऊँगा। कम्बॉट ब्रेसलेट आपके पास होना चाहिए। मोनिस्ट्री जाने के लिए एजवेल मोनिस्ट्री जहाँ पे पास है, एक आपके पास रिंग ऑफ ड्यूरिंग होनी चाहिए किसी भी बैंक में जाने के लिए, ठीक। <coughs> सॉरी, टू आपके पास पीस्ट कंट्रोल टेलीपोर्ट होने चाहिए या स्किल नेकलेस आप रख सकते हो। और उसके बाद यार सॉरी स्किल नेकलेस नहीं, रिमिंगटिंग जाने के लिए आपके पास हाउस टेलीपोर्ट होना चाहिए या स्किल नेकलेस का आप यूज़ कर सकते हो जो कि चैंपियन गिल्ड के बिल्कुल पास है, ठीक हो गया। ये सारी की सारी हमारी रिक्वायरमेंट थी डियर फ्रेंड। चलिए let's start our video tutorial without any disturbance, ठीक है। तो चैंपियन गिल्ड आना है, डोर को ओपन करना है, थर्टी Quest Point होंगे, थर्टी टू तभी ये डोर ओपन होगा, अदरवाइज़ ये डोर ओपन नहीं होगा। आते ही चैंपियन गिल्ड से बात करनी, मतलब Guildmaster से स्पेस प्रेस करके रखनी डियर फ्रेंड। फर्स्ट टाइम आपने ऑप्शन नंबर सेलेक्ट करना है, यहाँ पे टू स्पेस प्रेस करनी है, ठीक। फिर डियर फ्रेंड इधर से जैसे टॉक एंड होनी तो हमने जाना है जी ग्लोरी की मदद से एजविल। एजविल आने के बाद डियर फ्रेंड आपने ये स्टोर के पास एक छोटा सा रूम होगा चंद स्क्योर का, ये वाले, इसके अंदर जाना है और यहाँ से बात हमने करनी है जी ओजेक्स से, ठीक है। इससे टॉक करनी है, स्पेस प्रेस करके रखनी है, ठीक है। और डियर फ्रेंड इस quest की मैं थोड़ी सी रिक्वायरमेंट बता देता हूँ। इस quest को करने से आप एक तो Rune platebody को यूज़ कर सकते हो, उसके बाद डियर फ्रेंड आप dragon green dragon D hide body को आप यूज़ कर सकोगे, ठीक है। अदरवाइज़ आप उस quest के बगैर नहीं कर सकते और वैसे भी ये quest आगे चल के बहुत सारी क्वेस्टों में बड़ा अहम किरदार अदा करती है, ठीक है। तो डियर फ्रेंड यहाँ पे आपने फोर टाइम वन वन प्रेस करना है, फिर से अगेन वन, फिर वन, ठीक हो गया। तो डियर फ्रेंड अब हमने क्या करना है, थ्री टाइम आया या फोर टाइम आया डजेंट मैटर। उसके बाद डियर फ्रेंड आपने यहाँ से जाना है जी वापस Guildmaster के पास जो कि विरॉक के बिल्कुल साउथ में है, ठीक। तो उधर जाना है आपने। अब इस टाइम हमने लॉट ऑफ ऑप्शन का यहाँ पे डियर फ्रेंड इंतखाब करना है, तो आपको जैसे जैसे मैं बताऊँ वैसे भी स्क्रीन के सामने आ गए हैं, आपने वही प्रेस करते जाना है, ठीक।
तो इनसे अब हमने मेज़ की लेनी है Guildmaster से, तो इसको ओपन करते हैं, इससे टॉक करती हैं, स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। डियर फ्रेंड फर्स्ट टाइम आपने टू प्रेस करना है, देन थ्री टाइम आपने वन वन प्रेस करना है, one and one and last time one, ठीक है। उसके बाद dear friend two three two and option number three, फिर option number two and last में ऑप्शन नंबर थ्री। तो आप देख सकते हो आपकी इन्वेंट्री में मेज़ की आ गई, तो मेक श्योर कि ये आपके पास रहे, ठीक हो गया। अब डियर फ्रेंड कम्बॉट ब्रेसलेट से अब हमने ओरेकल के पास जाना है, तो एजवेल मोनिस्ट्री में जाते हैं, तो इस पर राइट क्लिक करना है, यहाँ पे मोनिस्ट्री जाना है आपने, ठीक है। और यहाँ पे जो वाइट माउंटेन है मैं आपको दिखा देता हूँ, ओरेकल आपको कहाँ मिलेगी, इस जगह पर, इस कोने पर आपको ओरेकल मिलेगी। ये आइस माउंटेन के ऊपर हमने जाना है, ठीक है। तो मैं रनिंग करता हूँ, डायरेक्टली यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो डियर फ्रेंड ये रही लेडी ओरेकल, इससे हमने करनी है talk. Option number dear friend आपने प्रेस करना है वन। जैसे इससे कन्वर्सेशन ऑफ हो जाए आपने बिल्कुल साउथ पोजीशन में जाना है, डिवॉल्व माइन के अंदर, जो कि यहाँ होगी, मैं आपको दिखा देता हूँ। इस माइन के अंदर आपने जाना है, ठीक है। सो इधर आने के बाद इसके अंदर चले जाना है, इस ट्रैप डोर के नीचे जाना है। उसके बाद डियर फ्रेंड आपने थोड़ा सा नीचे साउथ की तरफ आके इस कोने वाले रूम में आना है, ठीक है। मैजिकल डोर होगा, इसको आपने ओपन करना है इन चीज़ों की मदद से जो आप वहाँ से लेके आए हो, ठीक। ये सिल्क, ये सारी बॉम्ब वगैरह जितना कुछ भी लिया है। सबसे पहले इस डोर पर आपने विजिटर, ये जो वाइन वाला है, माइंड वाला, इसको आपने यूज़ करना है। तो मेरा कैमरा रोटेट नहीं कर रहा यार, ठीक है। तो इधर आके आपने सबसे पहले मैं विजिटर ड्रिंक नहीं करना, राइट क्लिक करके इसको यूज़ करना है इसके ऊपर। देन डियर फ्रेंड उसके बाद हमने क्या करना है जी, अनफायर्ड बॉल को भी इसको ऊपर यूज़ करना है। And last time dear friend हमने क्या करना है जी, सिल्क जो है इसको भी इसके ऊपर यूज़ करना है। एंड उसके बाद ये जो है लूपस्टार पोर्ट, इसको भी इसके ऊपर यूज़ करना है। तो आप देख सकते हो एक हरकत सी हो रही है और डोर ओपन हो जाएगा। हमने जाना है डियर फ्रेंड अंदर और सामने यहाँ पे होगी एक जस्ट, आ, ये रोटेट कैमरा क्यों नहीं कर रहा, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, हाँ अब ठीक है। अब ये रोटेट करेगा माउस के बॉल के साथ, ठीक। तो इस चेस्ट को ओपन करना है तो फर्स्ट जो हमें मैप का पीस मिल जाएगा।
अब इसको सर्च करते हैं तो आप देख सकते हैं इन्वेंट्री के अंदर एक पीस मैप का आ गया। इसकी अब हमें ज़रूरत नहीं, इसको मैं ड्रॉप कर देता हूँ। अब डियर फ्रेंड सेकंड जो मैप का पीस हमने फाइंड करना है वो हमको कहाँ से मिलेगा उसको लेने चलते हैं, ठीक। अब डियर फ्रेंड मैं किसी भी बैंक में जाता हूँ। अब क्योंकि हमने फ़ाइट करनी है, एक, एक और पीस लेना है हमने, ठीक है। तो मैं जाता हूँ जी इधर कैस्टरवाल, इधर पास ही बैंक होता है, ठीक है। तो एक तो मैं इसको अंदर रखता हूँ ड्रैगन सिमीटर को, और इसकी जगह से मैं ये रून सिमीटर को पिक करता हूँ, अगर हो जाता है तो ज़बरदस्त हो गया, ठीक है। ये हमने पिक कर लिया। अब डियर फ्रेंड इधर से हमने जाना है जी पीस्ट कंट्रोल, ठीक है। उधर से हमने जाना है पोर्ट सेरम। तो कॉइन आपके पास हैं, राइट क्लिक ट्रैवल, ये हमें ले जाएगा जी पोर्ट सेरम, ठीक। इधर ये गैंग प्लैंक को आपने क्रॉस करना है, इधर पास ही थोड़ा सा ईस्ट की तरफ आना है, ये ब्लू हैट और पेंट वाला, इससे करनी है अपनी dear friend talk, sorry option number four and then option number one. फिर इसकी जो शिप है इसके ऊपर जाना है, अंदर गैंग प्लैंक ऊपर जाना है, ठीक है। आगे डियर फ्रेंड ये यहाँ पे लैडर होंगी, इससे नीचे जाना है। अब अगर थोड़ा सा कैमरा रोटेट करेंगे तो आप देखोगे इसकी जो शिप है इसके अंदर होल है, तो इसको रिपेयर करना है। इस पर आपने थ्री टाइम अपने इस पर क्लिक करना है तो ये नेल्स और सारा कुछ लग जाएगा, ठीक है। तो ये जो होल है बिल्कुल फिल हो जाएगा। अब आपने ऊपर की तरफ जाना डियर फ्रेंड, ठीक, आगे आना है इस तरफ और गैंग प्लैंक को क्रॉस करना है। ओके हो गया। अब डियर फ्रेंड क्या करना है, यहाँ से हमने हमने यहाँ पे जाना है जी दूसरा मैप का पीस लेना, हमने जाना है ये जो ये सेल है, एक मतलब जेल बोल सकते हैं इसको, ठीक है, प्रिजन बोल सकते हैं, इसके पास जाना है। अब यहाँ पे 33 मैजिक आपका काम आना था, ठीक है। अगर नहीं है तो वो भी मैं तरीका आपको बता देता हूँ। अगर आपके पास 10,000 जीपी आपके पास होने चाहिए तो आप इससे टॉक करनी है आपने गोब्लिन से। ऑप्शन नंबर आएगा वन थ्री टू आपकी स्क्रीन के सामने, तब ये आपको मैप का पीस दे देगा पैसे लेकर। और अगर आपके पास इसको पैसे नहीं देना चाहते तो सिंपल आपने मैजिक के साथ सबसे पहले इसको करना है जी अटैक, इसको करना है किल। मैं इसको ज़रा भी नहीं पैसे देने वाला, मैं बस इसको किल करूँगा, ठीक। तो जैसे ये किल होगा तो ये क्या करेगा, ड्रॉप करेगा एक मैप का पीस। तो अब टेलीकिनेटिक ग्रैब की मदद से डियर फ्रेंड मैं ये जो मैप है इसको पिक कर लूँगा।
ठीक है, सेकंड मैप का पीस हमारे पास आ गया। अब हमने डियर फ्रेंड क्या करना है, अब हमने थर्ड और लास्ट मैप के पीस को फाइंड करना है। ठीक, तो डियर फ्रेंड इधर से मैं जाता हूँ सीधा रेमिंगटन, या आप स्किल नेकलेस की मदद से डियर फ्रेंड जा सकते हो क्राफ्टिंग गिल्ड, लेकिन मेरे पास हाउस टेलीपोर्ट है, हाउस बनाया हुआ है मैंने, तो मैं हाउस टैब टैबलेट की मदद से इसके अंदर जाऊँगा, इससे बाहर आना है। फिर डियर फ्रेंड आपको मैं बताता हूँ कहाँ पे जाना है। ये है जी चैम्पियन गिल्ड, ठीक है, इधर आप स्किल नेकलेस की मदद से आ सकते हो। हमने जाना है इस इसके अंदर, इस बड़े से हाउस के अंदर, ठीक है। तो मैं यहाँ से रनिंग करता हूँ डियर फ्रेंड नॉर्थ की तरफ। यहाँ से आपके पास मेक श्योर कि ये मेज़ की होनी चाहिए, अदरवाइज़ ये डोर ओपन नहीं होगा। तो इसको ओपन करते हैं, ठीक, अंदर आना है। अंदर आने के बाद डियर फ्रेंड यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा चूहे मिलेंगे, ठीक है। तो सबसे छोटे वाला चूहा मेरे सामने आ गया जिसकी दुम लंबी होगी, इस पर आपने अटैक करना है, इसको करना है किल, ठीक है। तो मैं इसको मेली के ज़रिए अटैक करूँगा। जैसे ही अटैक ख़त्म होगा तो ये की ड्रॉप करेगा, हाँ रेड की, ये की को आपने पिक करना है, रेड की को, और सामने रेड डोर है, इसको आपने ओपन करना है इस की की मदद से, ठीक है। देन डियर फ्रेंड थोड़ा सा आगे आप देखोगे कि तो लेडर होगी, इससे क्लाइंब अप करना है। जैसे ही क्लाइंब अप करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे गोस्ट नज़र आएंगे, लेकिन यहाँ पे हमने किल करना है जिसकी केप ना हो और उसने हुड लिया हो। बाकी सभी की केप होगी लेकिन उसकी केप नहीं होगी और साथ में उसने हुड किया होगा, और केप तो मेरा ख्याल है इसकी नहीं है, तो इसको किल करना है, ठीक। ना ना मारना हमें, ठीक। ये देखिए येलो की इसने ड्रॉप कर दी और इसको पिक करना है। अब हमने जिसके अंदर सीढ़ियाँ होंगी ना उस डोर को ओपन करना है, सॉरी सीढ़ी होगी, सीढ़ियाँ नहीं सीढ़ी। इस लेडर से आपने क्लाइंब अप करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको स्केलेटन मिलेंगे, आपने उस स्केलेटन को किल करना है जिसके हाथ में गोल्ड शील्ड होगी। ये जा रहा गोल्ड शील्ड वाले स्केलेटन को आपने किल करना है। और मैं यहाँ पे आ, मैं यूज़ कर सकते हैं मेली अटैक, ठीक है, बाकी ठीक है, ये सब डिफेंस अच्छा है। तो ये क्या करेगा, ये भी एक की ड्रॉप करेगा, तो इस की को आपने पिक कर लेना है। और डियर फ्रेंड आपने ये साउथ वाला जो पहला डोर है इसको आपने ओपन करना है इससे, और कोने में चले जाना है। कोने में लैडर्स होंगी काफ़ी ज़्यादा, थ्री लैडर्स, उससे हमने नीचे जाना है। तो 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 ये लैडर से आपने नीचे जाना डाउन, एंड आगे और लैडर होंगी, इससे भी डाउन, एंड लास्ट टाइम एक और आगे लैडर होंगी, इससे भी आपने क्या करना है, डाउन चले जाना है, ठीक। अब डियर फ्रेंड यहाँ पे आपको दो ज़ॉम्बी मिलेंगे, किसी एक को भी किल करना है। ये ब्लू डोर होगा, इसको आपने करना है जी अनलॉक, तो ये की इससे लेनी है, ठीक।
तो ये किल हो गया, ठीक है। ये की ड्रॉप करेगा, ब्लू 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 की दे दो जल्दी से, नो आगे वाले को किल कर देने हैं। ये अगर ना ड्रॉप करे तो आगे वाले को किल करना है, वो तो ज़रूर ड्रॉप करेगा, ठीक। देन डियर फ्रेंड आगे लास्ट टाइम हमने आ, नहीं सेकंड लास्ट टाइम हमने ये बंदे को किल करना है, मैजिक वाला कोई जादूगर है इसको, ये पर्पल की ड्रॉप करेगा। चलो हो जो किल। ओके, इसने की दे दिया है और इसको पिक करना है। देन ये देखो ब्लू की, इसको ब्लू डोर को ओपन करना है। अब आगे जाना डियर फ्रेंड, तो इस पर आपने अटैक कर देना है। मैं यहाँ से प्रेयर लगाता हूँ मैजिक की, मेक श्योर कि ये मैजिक मारेगा। हाँ अब मेली मारने लगा, देखो कितना सियाना है। हम्म? हम भी हैं, मार मैं मेली, कोई बात नहीं। ये देखिए फौरी उसने मैजिक कर लिया, कमाल नहीं है। ओए मार ओए इसको, रुक क्यों गया, सॉरी। हाँ ठीक है, मेली शुरू हो गया, कमाल नहीं है, सियाने हैं। ओके, इससे पर्पल की हमने ले ली। अब डियर फ्रेंड यहाँ से इस डोर को ओपन करना है। यहाँ पे भी सेफ स्पॉट है, अगर आपका कंफर्ट लेवल कम है मैं आपको दिखा देता हूँ करना क्या है। सेफ स्पॉट पहले बताता हूँ, आपने मैजिक या रेंज को सिलेक्ट कर लेना है। इधर से आके इस जो बड़ा सा डीमन है इसको आपने यहाँ से करना है हिट, फिर आपने इधर आ जाना है पर्पल डोर के पास, ये यहाँ पे स्टक हो जाएगा। आपने सिंपल इसको किल करना है, यहाँ से मैजिक के ज़रिए कर सकते हैं या रेंज के ज़रिए, ठीक है। तो वैसे मैं वैसे भी किल कर सकता हूँ, लेकिन आपको दिखाने के लिए ये मैंने किया है, ठीक है। ठीक है डियर फ्रेंड, ये डीमन जो है किल हो गया। की को पिक करना है, सामने एक ग्रीन डोर होगा, इसको ओपन करना है, एक चेस्ट मिलेगी और हमारा फाइनल जो मैप का पीस है वो मिल जाएगा। इस चेस्ट को ओपन करना है, देन इसको सर्च करना है और सेक हमारा जो थर्ड एंड फाइनल पीस मिल गया। अब इनको आपस में कंबाइन कर देना है, ठीक। हो जाओ कंबाइन, क्या चक्कर है। हम्म, यूज़ करना है एक दूसरे के ऊपर, ठीक है, स्टडी नहीं करना। तो ये देखें ये आपस में मिल गया हमें। अब हमने यहाँ से डियर फ्रेंड क्या करना है, अब सीधा हमने जाना है इधर से ड्रैनो विलेज। तो मैं एमुलेटर ऑफ ग्लोरी की मदद से जाता हूँ ड्रैनो विलेज, ठीक है। इधर पास ही डियर फ्रेंड नेड का रूम होगा, बिल्कुल पास, इसको ओपन करना है। तो डियर फ्रेंड अंदर आना है आपने, ठीक है। तो नेट से टॉक करनी है, सॉरी ट्रेड नहीं करनी, टॉक करनी है। स्पेस प्रेस करके रखनी है, ठीक है। और डियर फ्रेंड यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपने सेलेक्ट करना है वन, ठीक।
सो डियर फ्रेंड, अब हमारा काम यहाँ पे फाइनल फाइनल फाइट पर आ गया, ठीक है। तो सेटअप हमने करना है अब, ठीक है। तो क्या करना है यहाँ पे डियर फ्रेंड के बैंक पास ही है, इसकी भी ज़रूरत नहीं है अब, इसकी भी ज़रूरत नहीं है। हाँ, इसको आप इक्विप कर लें ड्रैगन फाइल शील्ड को, क्योंकि हमने उससे फाइट करनी है। इस शील्ड को अंदर रख देते हैं। बाकी ये जो पोर्शन है इसको भी अंदर रख देते हैं, इसको भी रख देते हैं, ठीक है। ये मैं मैजिक का भी यूज़ कर सकता हूँ वहाँ पे। मेज़ की की अब ज़रूरत नहीं है, इसको भी अपने अंदर रख देना है। जीपी की ज़रूरत पड़ सकती है उधर जाने के लिए। एक्सटेंडेड फायर पोशन की भी है, स्टेमिना पोशन हम एक रख लेते हैं अंदर, ठीक है। हाँ, तो अब देख लेते हैं सेटअप हमारा ओके है, ठीक है, सेटअप हमारा ठीक है। अब बाकी जो हमने फूड से भर लेनी है अपनी इन्वेंट्री, ठीक है। तो ये रहा फूड, इससे इन्वेंट्री भर लेनी है डियर फ्रेंड। अब क्या करना है, अब हमने फाइनल जाना है जी बीस्ट कंट्रोल, और उधर से हमने जाना है डियर फ्रेंड पोर्ट सेरम, और लैंड पर जाना है हमने जी ट्रेवल, ठीक है। ये गैंग प्लैंक्स को आगे करना है और क्या करना है यहाँ पे डियर फ्रेंड <clears throat> आगे जाना है गैंग प्लैंक से, इस जहाँ पे हमने कश्ती को ठीक किया था इसके ऊपर जाना है, और आगे नेड हमें मिलेगा, इससे हमने टॉक करनी है। Option number one, let's go. तो एक कट सीन स्टार्ट होगा डियर फ्रेंड, पहले ये हमें उस लैंड पर लेके जाएगा ड्रैगन वाले लैंड पर, और एक कट सीन स्टार्ट होगा जहाँ पे हमें हमारे जो बोट है ड्रैगन उसको फायर के साथ क्रैश करेगा और हम उसके लैंड पर ही ड्रॉप हो जाएंगे, ठीक है। फाइनल है डियर फ्रेंड, अब इसके अलावा और हमने कुछ भी नहीं करना इससे, बस फाइट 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 करनी है। यहाँ पे भी सेफ स्पॉट है, मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। ये है ड्रैगन जी, इसको हमने किल भी करना है, लेकिन इसने हमारी पहले कश्ती को जला दिया और एक बंदा तो हमारा वहाँ पे मर गया, जल गया। एनीवे हम यहाँ पे ड्रॉप हो गए, ठीक। तो अब क्या करना है, अब इधर से डियर फ्रेंड आप देख सकते हो ये जो डंजन वाला निशान है इसके अंदर हमने जाना है। तो मैं दूर से इस पर क्लिक करता हूँ और स्टेमिना पोशन हमारा किधर गया, सारे अंदर रख दिए थे, ओफो यार। एनीवे कोई बात नहीं।
<clears throat> एक्सटेंडेड पोर्शन का आप यूज़ करो फायर, ये 12 मिनट तक चलता है, ठीक है। तो ये best है क्योंकि यहाँ पे एग्रेसिव है वो बॉस। इधर आना है, ये जो होल है इसके ऊपर क्लिक करना है डियर फ्रेंड। अब आप यहाँ पे आ जाओगे, ठीक है। यहाँ पे एक और कट सीन चलेगा, यहाँ पे आपको ड्रैगन दिखाया जाएगा, इसको आपने किल करना है, ठीक। हम्म तो वो इधर पास ही है, बिल्कुल इधर आप ये इसके पास इधर आना है, इसको क्रॉस करना है। अब आपने क्या करना है, सिंपल इसका ड्रिंक करना है पोशन का, ठीक है। तो पोशन का ड्रिंक किया, ये 12 मिनट आप देख सकते हो ऊपर चल गए। अब आपने क्या करना है, इधर से आपने इसको क्रॉस करना है, ऊपर की तरफ डियर फ्रेंड जाना है और जाते ही ये आपको अटैक स्टार्ट कर देगा, ठीक है। इसको करना है किल मेली के साथ। अब मैं आपको सेफ स्पॉट दिखा देता हूँ जिसकी यानी कि प्रेयर कम है या उसका मतलब ना वो कम है अटैक, तो जल्दी से आपने इस तरफ आ जाना। अब ड्रैगन इधर हो जाएगा स्टक, लेकिन इसको इधर स्टक नहीं करना, इसको आपने ये जो स्केलेटन की बॉडी पड़ी इसके ऊपर, तो मैं या जल्दी से इसको इधर लेके आता हूँ ताकि ड्रैगन इधर आए। <clears throat> Then dear friend मैं इधर दौड़ के आता हूँ, तो इधर आ जाना आपने, ठीक। आपने क्या करना है, पहले आप ऑटो को ख़त्म कर लें। हम्म, ये देखें यहाँ पे स्टक हो गया। आपने इस पर कब अटैक करना, जब इसकी ये, आ, बार है, पावर बार, ये चली जाए। अब मैंने इसको अटैक किया, इधर आ गया। फिर जब ये ऊपर वाली हेल्थ बार चली जाएगी, आपने इस पर अटैक करना है, इधर आ जाना। ये है डियर फ्रेंड इसका सेफ स्पॉट, लेकिन आपने इसकी हेल्थ जाने देनी है, ठीक है, अदरवाइज़ ये आपको किल करता रहेगा, ठीक है, इस तरह से। लेकिन मैंने आपको बता दिया इसको, लेकिन मैं इसको ऐसे किल करूँगा जल्दी से। <coughs> साथ में मैं फूड खाता रहता हूँ, उसको किल करता हूँ, क्योंकि डियर फ्रेंड आपने अगर यहाँ पे फायर पोशन पिया भी होगा तब भी ये आप पर अटैक कर सकेगा, ठीक है। I am sorry. So dear friend यहाँ पे हमारा ड्रैगन जो किल हो गया। अब एक कट सीन आएगा, ये इसका हेड उतारेगा या उतारेगी, लेडी है ये, तो इसका हेड उतारेगी, हाथ में उठाएगी और हमारी इन्वेंट्री में ये आ जाएगा, ठीक। लो डियर फ्रेंड यही थी हमारी quest. quest अब बिल्कुल एंड होगी। अब हमने क्या करना है, सिंपल आपने राइट क्लिक करके जाना है एजविल, उसी स्टोर रूम के पास वाले रूम में जाना है, ठीक है। उसको जाके ये हेड देनी, टॉक करनी और हमारी quest यहाँ पे एंड।
सो इससे बात करते हैं। ओजेक स्पेस प्रेस करके रखनी है। And now dear friends, congratulations, you have completed the Dragon Slayer quest. You are rewarded two quest point, uh, agility to equip Rune platebody, agility to equip dragon plate body and, uh, agility to equip d'hide dragon d'hide body. और उसके साथ हमें 18,650 स्ट्रेंथ, 18,650 डिफेंस की एक्सपी मिली है। सो, कैसी लगी आपको ये हमारी guide? ठीक है, I hope कि आपको अच्छी लगी होगी। ये देखें उसने ऑप्शन दे दिया कि इससे भी आप प्लेट बॉडी को बाय कर सकते हो। ये देख सकते हैं डी हाइड और प्लेट बॉडी, लेकिन मैंने नहीं लेनी तो डजेंट मैटर। तो इसके साथ हमारे दो और भी हो गए हैं, ठीक है। I hope कि आपको डियर फ्रेंड ये वीडियो पसंद आई होगी और मेक श्योर कि आप हमारे चैनल को Subscribe करेंगे। अगर किया हुआ है तो बहुत बहुत मेहरबानी आपकी, और आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर SHARE कीजिएगा। मिलते हैं किसी और अच्छी से quest में, तब तक के लिए अपने भाई को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़, good night, good bye.
Hey dear friend, welcome back. तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको LIKE कीजिए, अपने दोस्तों के साथ SHARE कीजिए और इस वीडियो को करने के दौरान किसी किस्म की भी कोई भी बाई मिस्टेक हुई हो तो प्लीज़ इस COMMENTS बॉक्स में, वीडियो के COMMENTS बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं किसी और अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए अपने भाई को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।